ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
हरे कृष्ण, आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं Bhagavad Gita अध्याय दो, गीता का सार।
श्लोक संख्या 54। अर्जुन उवाच स्थितप्रज्ञस्य का भाषा समाधिस्थस्य केशव स्थितधी किं प्रभाषेत किमासीत व्रजेत किम। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, अध्यात्म में लीन चेतना वाले व्यक्ति स्थित प्रज्ञ के क्या लक्षण है? वह कैसे बोलता है? उसकी भाषा क्या है? वह किस तरह बैठता है और किस तरह चलता है? It is very important to ask the right question. हमने बचपन से सुना है कि एक विद्यार्थी जो सही क्वेश्चन पूछता है वो अपने टीचर से बहुत सारी चीज़ें निकलवा सकता है। हम्म? तो जितना Yogyta एक अध्यापक की, एक गुरु की है, उतनी ही Yogyta होती है उनके शिष्य की। उनका चरित्र कैसा है, वो कितनी कितनी उनके अंदर प्योरिटी है, वो वास्तव में क्या चाहते हैं। हुँ? हम लोग बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं, जैसे हम पहले भी बता रहे थे कि प्रश्न ऐसे होने चाहिए जिससे कि हमारी Adhyatmik unnati हो, हमारी भक्ति में बढ़ोतरी हो। हमारे प्रश्न अधिकतर <clears throat> टेक्निकल हो जाते हैं। हर प्रश्न को पूछने से पहले हम पूछ सकते हैं कि क्या ये मेरी भक्ति को बढ़ाने के लिए या किस लिए है? Why I am asking this question. कई बार हम क्वेश्चन इसलिए भी पूछते हैं कि कोई हमसे पूछ रहा है तो हम उसको बता नहीं पा रहे हैं, तो इसलिए भी पूछते हैं। That is also okay. वो भी प्रचार के लिए है, वो भी Adhyatmik unnati के लिए है। इसलिए ऐसे प्रश्न पूछना, तो अर्जुन का प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बहुत ही रेलिवेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जब वो ऐसा प्रश्न पूछेगा तभी तो हमें पता चलेगा कि भक्त के क्या लक्षण होते हैं। बेसिकली अर्जुन इज आस्किंग, इससे पिछले श्लोक में हमने सुना था कि आ, ऐसा व्यक्ति समाधि में स्थित माना जाता है जो व्यक्ति निरंतर, हमने श्रील प्रभुपाद ने बताया, जो निरंतर भगवान के सर्वेंट होने के भाव में रहता है। भगवान ने बताया था कि जो वेदों की अट्रैक्टिव लैंग्वेज या पुण्य कर्मों के चक्कर में ना पड़कर भगवान के आज क्या लिखा, आत्म साक्षात्कार की समाधि में स्थिर हो जाए। हाँ, तो यहाँ पे बता रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति के लक्षण क्या हैं जो इतना महानतम व्यक्ति है, जो अपने आप को अपना आत्म साक्षात्कार मतलब सेल्फ रियलाइजेशन विच इज जो हमने डिस्कस किया, अपने को कृष्ण का भक्त जानना, कृष्ण का सर्वेंट जानना, आत्म सही मायने में सही आत्म साक्षात्कार है। जो व्यक्ति इस स्थिति में हमेशा रहता है वो समाधि में। अब यहाँ पूछा जा रहा है कि इस व्यक्ति के लक्षण क्या है, हम कैसे पहचानें, क्योंकि वो इंटरनली, देखिए किसी व्यक्ति को देख के पता नहीं चलता है ना कि उसके हृदय में क्या चल रहा है, राइट। एक बार जैसा हम बताते हैं कि बस श्रील प्रभुपाद बैठे थे और कुछ काम कर रहे थे, <clears throat> बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन चल रही थी, इस्कॉन के बहुत बड़े बड़े मंदिर बन रहे थे। तो प्रभुपाद वो ईंटों को कुछ देख रहे थे, ईंटों को उठा उठा के रख रहे थे, कुछ काम कर रहे थे। तो किसी ने भक्त ने पूछ लिया कि प्रभुपाद आप तो कहते हैं कि हमेशा हरे कृष्णा जपना चाहिए, बट आप तो ईंटें उठा रहे हैं। <laughs> तो उन्होंने बोला कि आप मेरी कमर में पीछे से कान लगाइए, और उसने कमर पे कान लगाया तो उसने देखा कि ये काम करते करते भी श्रील प्रभुपाद के अंदर से हरे कृष्णा जप चल रहा था। तो इसलिए मेरा कहने का मतलब है आप बता नहीं सकते कि किसी के अंदर क्या चल रहा है, वेरी डिफिकल्ट। तो माना हमने बोला कि जो आत्म साक्षात्कार में स्थित है, बट मुझे कैसे पता चलेगा ये व्यक्ति आत्म साक्षात्कार में स्थित है? क्योंकि वो अंदर से किसी इंद्रिय तृप्ति के विषय में सोच रहा है, एक सुंदर कन्या के बारे में सोच रहा है, या कुछ और सोच रहा है, या वो भगवान के भगवान की सेवा के बारे में सोच रहा है, कैसे पता चलेगा? इसलिए अर्जुन प्रश्न पूछते हैं कैसे पहचाना जाएगा और क्या पहचाना जरूरी है? बहुत जरूरी है। दो कारणों से पहचाना जाना। तो ऐसे व्यक्ति को ही तो <clears throat> हम गुरु बनाएंगे जो इस प्रकार का लक्षण दिखाएगा, आत्म साक्षात्कार के जो लक्षण दिखाएगा उसी व्यक्ति को गुरु बनाया जाएगा। दूसरा क्या फ़ायदा हुआ? दूसरा ये फ़ायदा होगा जब हमें किसी के गुणों का पता चलता है और यदि हम किसी के गुणों पे मेडिटेट करते हैं तो वैसे ही गुण हम डेवलप कर लेते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है समझना इसको। तो वैष्णव की 26 क्वालिटीज़ हैं जो हमें ज़रूर समझनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, एक वैष्णव का कल्चर होता है कि हमेशा भक्तों का गुणगान करा जाए। क्या फ़ायदा होता है गुणगान से? आप कहेंगे हमेशा किसी व्यक्ति को हवा में चढ़ाते जाओ, ये क्या ये क्या तरीका है? वास्तव में हम वैष्णव के गुणों का जो बखान करने का जो एक प्रोसेस बनाया गया है उसके उसके द्वारा क्या फ़ायदा होता है? हम मजबूर होते हैं मेडिटेट करने पे। हमें बोला जाता है इस वैष्णव के बारे में आपको कुछ बोलना है। आप देखते हैं ना मॉर्निंग में कई बार कोई वैष्णव किसी वैष्णव की बड़ाई कर रहे होते हैं, तो उसके लिए मेडिटेट करना पड़ता है, सोचना पड़ता है उसकी अच्छाइयों के बारे में। और इस प्रकार सोचते सोचते हमारे अंदर हैबिट बन जाती है कि हम अच्छाइयों को देखें, जिससे कि वही अच्छाइयाँ धीरे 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 हमारे अंदर भी आ जाती हैं। लेकिन अक्सर समाज में जैसे कि दूसरे की गलतियाँ, फॉल्ट्स को देखने का आदत होती है हमारे अंदर, तो जब हम किसी के गलतियों को बार बार सोचते हैं तो वैसी ही गलतियाँ हमारे अंदर डेवलप हो जाती हैं। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, हाँ, हमें क्या करना है किसी की गलतियों का, हम उसकी अथॉरिटी को बता दें, दैट्स इट. ज़्यादा से ज़्यादा जो सीनियर लोग हैं उनको बता दें और कुछ ना विचार करें, मन में कुछ ना सोचें। इस प्रकार से अच्छाइयाँ सोचें, इससे हमारा फ़ायदा है। हुँ? इसलिए हमारे यहाँ कल्चर है कि वैष्णव के गुणों का बखान किया जाए। अक्सर ऐसा होता है, न केवल भगवान के गुणों का जो कि अनंत हैं भगवान के गुण, तो वैष्णव के गुणों का भी अक्सर आप देखेंगे बार बार उनके गुणों का बखान किया जा रहा है। इससे भगवान भी प्रसन्न होते हैं क्योंकि भगवान के भक्त का गुणगान हो रहा है और हमारे अंदर वो क्वालिटीज़ डेवलप हो जाती हैं। इसलिए अर्जुन यहाँ पे पूछ रहे हैं, अर्जुन भी इसलिए पूछ रहे हैं ताकि हम सुन सकें और उस पर मेडिटेट कर सकें। तो इस प्रकार से अर्जुन ने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा हम सब के फायदे के लिए। हम्म हम्म हम लोग अक्सर डिवोटीज की डेफिनेशन बताते हैं कि हु इज़ अ डिवोटी. क्या डिवोटी एक कास्ट है? क्या एक कास्ट सिस्टम को डिवोटी कहा जा सकता है? वैष्णव क्या है? वैष्णव क्या किसी जाति के द्वारा माना जाता है? वैष्णव की डेफिनेशन जब हम बोलते हैं, आप देखेंगे हम वैष्णव की डेफिनेशन में भी उसकी क्वालिटीज़ के आधार पे बोलते हैं। जैसे हम बोलते हैं असत्संग त्याग एई वैष्णव आचार। जो व्यक्ति असत्संग का त्याग करता है, ऐसे व्यक्तियों के बीच में नहीं रहता है जो वैष्णव नहीं है, जो भगवान को नहीं मानते हैं, या जो इंद्रिय तृप्ति जिनका मुख्य उद्देश्य है, जो वैष्णव की बुराई करते हैं, जो ऐसे व्यक्ति का त्याग कर देता है वही वैष्णव है। तो ये एक क्वालिटी के आधार पर हमने बोला। और जाने कितने हम बोलते हैं कि वैष्णव वो है जिसका नाम के प्रति अटूट श्रद्धा है, वैष्णव वो है जो भगवान के प्रति शरणागति है। इस प्रकार से हम वैष्णव की डेफिनेशन में भी बोलते हैं कि ये व्यक्ति वैष्णव माना जाता है। इसीलिए बार बार हम ये बता रहे हैं कि वैष्णव जाने जाते हैं उनकी क्वालिटीज़ के द्वारा। यदि हमारे अंदर वो वैष्णव क्वालिटीज़ डेवलप नहीं हो रही हैं और हम बहुत कुछ कर रहे हैं, तो सही मायने में हम वैष्णव नहीं मानना चाहिए। हमें अपने आप को तो कभी वैष्णव नहीं मानना चाहिए। यदि हम थोड़े भी समय के लिए भगवान को भूल जाते हैं, यदि कभी भी हम Bhakton ki burai में इन्वॉल्व हो जाते हैं, यदि कभी भी हम अविश्वास, फेथलेसनेस हमारे अंदर आ जाती है शास्त्रों के प्रति, गुरु की बातों के प्रति, तो समझ लीजिए हम भक्त अपने लिए, अपने लिए ऐसा सोचना चाहिए कि हम भक्त नहीं हैं। और हम दूसरों के लिए हमेशा समझते हैं कि यदि वो थोड़े भी समय कृष्ण को याद रखता है, यदि कृष्ण का जरा सा भी नाम ले लेता है, तो हम उसको भक्त की डेफिनेशन में डाल देते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि भक्त की डेफिनेशन में हम उसकी क्वालिटीज़ के आधार पर भक्त को जानते हैं। हाँ, अब यहाँ पर अर्जुन ने पूछा कि वो क्या पूछा अर्जुन ने? अर्जुन ने पूछा कि उसके लक्षण क्या हैं, उसके बाद बोलते हैं वो बोलता कैसे है, उसकी भाषा क्या है, वो किस तरह बैठता है और चलता है। कितना इंपॉर्टेंट है वैष्णव का एक एक, जैसे अभी हम भागवतम सुन रहे हैं, हम देख रहे हैं कि भीष्म पितामह किस प्रकार अपना प्राण त्यागते हैं, तो एक तरह से हम ये भी कह सकते हैं वो मरता कैसे है, वैष्णव कैसे मरता है, तो कोई बताएगा वैष्णव मरता है भीष्म पितामह की तरह। तो यानी कि वैष्णव की एक एक चीज़ जो है, ये जैसे मैंने बताया, हमें महान वैष्णव को ऑब्जर्व करना चाहिए बड़ा क्लोजली। ऑब्जर्वेशन से हम बहुत सीखते हैं। जब भी हम अपने सीनियर भक्तों के साथ में हों तो हमें बहुत ही क्लोजली मॉनिटर करना चाहिए, ऑब्जर्व करना चाहिए अपने उनकी बुराइयों को नहीं कि कैसे वो <clears throat> उनका भाव कैसा है, वो बोलते कैसे हैं, वो सबके साथ डील कैसे करते हैं, बच्चों के साथ, बड़ों के साथ, ये कैसे करते हैं, वो कैसे करते हैं, ये हमें ऑब्जर्व करना चाहिए। यही अर्जुन आज अब पूछ रहा है कि क्या बोलते हैं, बैठते कैसे हैं, चलते कैसे हैं, हुँ? वैष्णव का, क्योंकि यह कहते हैं ना, यद यद आचरति श्रेष्ठा तत्तद इवेतरा जना, कि संसार में जैसे जैसे महान लोग करते हैं बाकी लोग उनको वैसे वैसे फॉलो करते हैं। इसलिए एक वैष्णव का बैठना, उठना, चलना सब कुछ बहुत ही सभ्य है, बहुत ही शास्त्रों के अनुसार होना चाहिए, क्योंकि लोग उसको ऑब्जर्व करते हैं और वैसा बनना चाहते हैं। इसलिए अर्जुन यहाँ पे पूछ रहा है ताकि लोग ऐसा बन पाए। तो बोलता कैसे है? अब सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत सारी हमारे अंदर क्वालिटीज़ हैं, इन सब में सबसे मुख्य क्वालिटीज़ एक वैष्णव की उसकी वाणी से होती है। इसलिए रूप गोस्वामी जब नेक्टर ऑफ इंस्ट्रक्शन एक किताब है वो लिखते हैं तो उसमें सबसे पहले बोलते हैं वाचो वेगम, बोली का वेग जो हमारे अंदर आता है, intense desire to speak up, उसको वैष्णव किस तरह से बोलता है, उस वेग को कैसे कंट्रोल करता है। यानी कि जब वैष्णव बोलता है तो कई बार सोचता है क्या ये बोलना ज़रूरी है, क्या मुझे बोलना चाहिए, जब कर रहा हूँ, जब करते करते कुछ ध्यान में आ गया तो हम सोचना चाहिए क्या ये बोलना ज़रूरी है, इसको नहीं बोलूँगा तो क्या हो जाएगा, ओके हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हाँ, इस प्रकार जब भी वो बोलता है तो सोचता है क्या ये कृष्ण भावना मृत है, क्या ये किसी भक्त का गुणगान है, क्या ये कृष्ण का गुणगान है, क्या ये कृष्ण के नाम है, क्या कृष्ण की लीला है, क्या ये भक्तों का गुणगान है, भक्तों की लीला इत्यादि। ये सोच के वही व्यक्ति वही बोलता है। तो इसलिए यहाँ पूछ रहे हैं कि वो कैसे बोलता है, उसकी भाषा क्या है, यही उसकी भाषा है, यही उसकी बोली है। हुँ? तो ये सारे गुण जो हैं, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है अर्जुन ने पूछा है, इसका आंसर क्या देंगे भगवान, इसको हम शीघ्र ही सुनेंगे। ठीक है, Bhagavad Gita की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।